हेलो दोस्तों, मेरा नाम Ankush SHARMA और आप लोग देख रहे हैं मेरी एक और नई वीडियो। इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये standard 350 है मेरे फ्रेंड की, इसमें हम alloy wheels लगवाने जा रहे हैं karol bagh. तो मैं इसमें आपको alloy wheels की फिटिंग दिखाऊंगा, अलॉय व्हील का रेट वगैरह बताऊंगा और वीडियो प्लीज़ लास्ट तक देखना। और जो भी मतलब बाइक मतलब alloy wheels में जो भी प्राइस वगैरह होगा और जो भी इनका मतलब हमें कैसा लगा karol bagh में से alloy wheels डलवा के, किस शॉप से मैंने डलवाया, सब आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो वीडियो प्लीज़ लास्ट तक देखना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आप मतलब क-, karol bagh अगर आप जा रहे हैं तो सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखें कि मार्केट का सर्वे ज़रूर करें कि ये मेरे या कोई भी यूट्यूबर या किसी भी भाई की ऐसी बात सुन के किसी भी पे अंधा बिलीव ना करें कि हाँ भाई उस बंदे ने यूट्यूब पे ये कहा था तो मैं उसकी वीडियो देख के उस बंदे के पास जाऊंगा। आप पहले मार्केट का सर्वे करें, जो भी आपको, अ, क्वालिटी अच्छी लगे तो उस हिसाब से आप सामान ख़रीदें। अ, ज़रूरी थोड़ी कि आपको एक ही दुकान से सामान ख़रीदना, बहुत सी दुकानें हैं। ये alloy wheels हमने पसंद करे थे और ये alloy wheels हमें जो हमने लिए हैं ये सचदेवा मोटरसाइकिल से लिए हैं और काफ़ी इनकी फेमस शॉप है और karol bagh में मोस्ट ऑफ द जो छोटी-छोटी शॉप्स हैं उनमें इनकी सप्लाई है और ऑल ओवर इंडिया ये लोग सप्लाई करते हैं। हमने और शॉप्स में भी ट्राई करा था जिनमें रेट इनके, अ, रेट्स के रिगार्डिंग तो कम थे पर जो उनकी क्वालिटी थी वो इनके मुकाबले बहुत कम थी। मतलब आपको फिनिशिंग में साफ़ पता चल जाता है कि असली कौन सा और नकली कौन सा है। और इनकी जो सचदेवा alloy wheels पे जो मतलब इनके जो व्हील्स थे उनकी क्वालिटी और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी थी और मतलब आप लोग उनमें देख के इजीली, अ, डिफरेंस मतलब देख सकते हैं। पर जिस चीज़ से मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ वो है फिटिंग। मतलब जैसे सचदेवा जो मोटरसाइकिल्स है उनका क्या है, उनका जो इन हाउ-, इन हाउस मतलब जो प्लांट है मतलब वो सिर्फ ना alloy wheel सेल करते हैं, तो फिटिंग उनके, अ, मतलब अंदर ही आप जैसे शोरूम में नहीं करा सकते, आपको बाहर फिटिंग करानी पड़ती है। और जैसे ये जो मेरे दोस्त की स्टैंडर्ड थी, इसमें पीछे हमने वन ट्वेंटी एम एम का टायर डलवाया है, जैसा कि स्टैंडर्ड में नाइन्टी एम एम का टायर आता है, तो उसके लिए भी हमें ना पीछे वाला जो व्हील था वो ब्रॉड लगाना पड़ा और क्लासिक का व्हील इसमें लगाया गया पीछे एटीन इंचेस का, तो उससे भी थोड़ी लुक जो ब्रॉड टायर की आती है। वैसे एक सौ दस एम एम तक का टायर इसमें लग सकता था, अगर आप मेरी आगे वीडियो देखेंगे, इस bullet के जो टायर्स का रिस्पॉन्स या alloy wheels का रिस्पॉन्स मैं ज़रूर डालूँगा और क्या प्रॉब्लम आई वो भी। अब बात करते हैं अगर प्राइसिंग की, तो ये alloy wheels हमें जो कॉस्ट करे थे अराउंड, तो टू टू बी एग्जैक्ट तो ये था सिक्स थाउजेंड था, सिक्स थाउजेंड के पड़े थे। अट्ठावन सौ के हमें स्टैंडर्ड के पड़ रहे थे, जिसमें जो ब्रॉड व्हील पीछे इंस्टॉल होने में थोड़ी दिक्कत आती और वो काफ़ी पतला रिम था। दो सौ रुपये ऐड ऑन करके ये हमें मतलब एटीन इंचेस का alloy व्हील मिल गया पीछे वाला, और इसमें एक सौ बीस नंबर का टायर आ गया और काफ़ी हैवी लुक दे रहा है ये बाइक को। और बाकी अब तक तो ये कहीं टच हुआ नहीं है, कम से कम सौ किलोमीटर उसके बाद चल चुकी है बाइक। पर जो ये फिटिंग है, जो ये लोग फिटिंग करते हैं, इस फिटिंग से मैं बिल्कुल भी वो नहीं हूँ सेटिस्फाई। ये लोग इतना मतलब बंदे को सोचते हैं कि काटने की या कुछ भी, क्योंकि ये एक तो सब मतलब ये कहते हैं कि हम ऐसी फिटिंग कर देंगे वैसी फिटिंग कर देंगे, पर मेरी रिकमेंडेशन है कि आप alloy wheels ले लें karol bagh मार्केट से और फिटिंग करवाएं अपने किसी लोकल, मतलब जो भी आपका ट्रस्टेड बंदा हो उससे, या कोई भी आपके यहाँ टायर शॉप हो, आसानी से कर देगा। अब ये बंदे ऐसे ही, इनकी कोई शॉप वगैरह तो होती नहीं है, ऐसे फिटिंग करते हैं कहीं भी। तो इन्होंने क्या करा, पहले तो हम बाइक छोड़ के चले गए थे टायर की दुकान पे टायर लेने। इतने हम टायर लेके आए तो इन्होंने कहा कि भाई आपके तो बैरिंग गए हुए हैं, जबकि बैरिंग मेरे दोस्त ने थोड़े दिन पहले ही चेंज कराए थे। चलो वो कोई नहीं, हो सकता ख़राब हो गया हो, बट एक ख़राब था, दूसरा ख़राब नहीं था। तो और रबड़ भी, जो टायर की रबड़ होती है, वो भी दो चार दिन पहले ही चेंज कराई थी मेरे फ्रेंड ने। तो इन्होंने कहा कि आपके टायर की भी रबड़ गई हुई है रियर की, रियर व्हील की। तो मेरा फ्रेंड बोला भाई मैंने तो अभी चेंज कराया है, तो रबर तो मैं चेंज नहीं कराऊंगा, आप बैरिंग डाल दो। तो मैंने कहा कि भाई बैरिंग अगर आप डाल रहे हो तो प्लीज़ ओरिजिनल बैरिंग लाओ, ओरिजिनल बैरिंग ही डलवाएंगे हम। तो इन्होंने फ़िटिंग का जैसे तीन सौ रुपये चार्ज बताया था हमें, तो फ़िटिंग का तीन सौ रुपये चार्ज बताने के बाद इन्होंने कहा कि भाई आपके तीन सौ रुपये और लगेंगे, नहीं चार सौ रुपये और लगेंगे, जिसमें रबर और आपके बैरिंग डल जाएंगे। तो मेरे फ्रेंड ने मना कर दिया कि मैं रबर नहीं डलवाऊंगा, आप बैरिंग बैरिंग डाल दो। तो बैरिंग ये इन्होंने अपना, जैसे ये जो बंदा बैठा हुआ है चेयर पे, इसको भेजा और ये लाया बैरिंग, और ये ना मतलब लोकल बैरिंग लाया। तो मैंने बिठते ही कहा कि भाई ओरिजिनल बैरिंग ला दो और ओरिजिनल डाल दो। तो बोलता नहीं आप खुद जाके ले आओ। अब अब एक बात बताओ, आपने बाइक मतलब ऐसी उसमें खड़ी कर दी, खोल दी बिल्कुल, तो अब आप सोचोगे चल भाई लगवा ले, यही लगवा ले। ये कह रहे छः छः महीने की आपको गारंटी दूंगा मैं, ये दूंगा वो दूंगा। जैसे इसने बैरिंग डाले भाई, जब तो हमने चेक करा ठीक, जब कोई साउंड वगैरह कुछ भी नहीं आ रही थी, और अब बाइक में थोड़ी बहुत साउंड आ रही है, वो टायर से उसी बैरिंग वगैरह की है।
तो फिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू में तो मैं भाई बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी मेरा एक्सपीरियंस है ये, आपका कुछ और भी हो सकता है, हो सकता है आपके बिल्कुल परफेक्ट इंस्टॉल किए गए हों, बट मेरा जो फिटिंग के उसमें पर्सपेक्टिव था या जो मेरा एक्सपीरियंस था वो काफ़ी ख़राब था। मेरे साथ पहले भी ऐसा हुआ था। पहले मैंने रॉयल bullet accessories वर्ल्ड से अलॉय डलवाए थे अपनी क्लासिक 350 में, उसकी भी मैंने वीडियो अपने चैनल पे पोस्ट की हुई है, कैसे कैसे मेरे को उसमें प्रॉब्लम आई थी। बाकी अभी इस बाइक की सर्विस होनी है, सर्विस पे हम देखते हैं कि क्या हो सकता है या क्या मैकेनिक को ऐसे दिखाया था हमने, बोला था कोई मैकेनिक ने कहा था कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, पर फिर भी साउंड तो आ रही है उसमें और फिटिंग इन्होंने इतनी प्रॉपर नहीं की है, बेसिकली ये बात है। और जो टायर की कॉस्ट पड़ी थी, मतलब टोटल टोटल आप मान के चलो उस दिन हम दस हज़ार के करीब की एक्सेसरीज़ लाए थे, जिसमें टायर, alloy व्हील और सिर्फ रियर टायर था, फ्रंट टायर नहीं, रियर टायर था इसका, और फिटिंग चार्जेस और, और एक एच जे जी की हेडलाइट ली थी हमने, जो मतलब देखने में तो एच जे जी की कॉपी लग रही थी, ऐसे बॉक्स ओरिजिनल था, पर वो दिन के दिन ही ख़राब हो गई। चार सौ रुपये का बल्ब लिया था और वो दिन के दिन ही ख़राब हो गया, नहीं तो उसका भी मैं रिस्पॉन्स आपको ज़रूर दिखाता। वैसे दिन में एक दिन चला था वो पूरा, तो उस दिन तो अच्छा रिस्पॉन्स था। और जबकि हमने ए सी टू डी सी वो भी कराया था karol bagh से ही, और आप देख सकते हैं karol bagh में जो ए सी डी सी जो हमारे कनेक्शन करे वायर के, उससे इंडिकेटर लेफ़्ट साइड का इंडिकेटर ही जलता छूट गया, और इंडिकेटर लेफ़्ट साइड का हर टाइम ऑन रहता है। और वो सर्विस पे जब जाएगी बाइक, जब वो ठीक होगा। तो बाकी जो भी मेरी ये जो मतलब जो भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये मेरी पर्सनल मतलब जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है वो है। अब आपका एक्सपीरियंस कुछ भी हो सकता है karol bagh मार्केट के साथ। तो अगर मेरी अगर आप एडवाइस माने तो अपने लोकल एरिया से पहले एक बार पता कर लें, अगर आप वहाँ आपको डील मिल रही है तो इतना कोई डिफरेंस नहीं आता, सौ दो सौ तीन सौ रुपये का मैक्सिमम डिफरेंस आएगा, इतना आपका फ्यूल लग जाएगा, टाइम भी ख़राब होगा। हाँ, बाकी अगर ओरिजिनल alloy wheels लेने हैं तो आप जा सकते हैं सचदेवा मोटरसाइकिल्स पे, और भी कई शॉप्स हैं। पर जैसे आपको लगता होगा कि आपके लोकल में ओरिजिनल व्हील्स नहीं मिलते हैं तो आप पूछ सकते हैं, अगर सचदेवा से वो अपने आउटसोर्स करता होगा तो हाँ उनके ओरिजिनल ही होंगे। ये इसकी कुछ फाइनल लुक alloy wheels की, ये डायमंड कट डिज़ाइन है। आप कमेंट कर कर ज़रूर बताना बाइक की लुक कैसी आ रही है। थोड़ी गंदी हो रही है, एक वीडियो और बनाएंगे साफ़ होने के बाद और मतलब इसका रिस्पॉन्स वगैरह बताएंगे। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताना और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक कर दे, शेयर कर दे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।